अब बेंगलुरु में न इनका इज्जत दिया न प्रतिष्ठा दिया, टनटना के मुंह उठा के चल आए, न प्रधानमंत्री के कैंडिडेट घोषित हुए न संयोजक घोषित, लेकिन पूरे बच्चा को झोंक दिए, डोमिसाइल खत्म कर दिए। गजब है चचा, अपना फेरा में तो झोंक दिला तू पूरा बिहार के बच्चा के डोमिसाइल खत्म कर दिला कि हमरा प्रधानमंत्री के कैंडिडेट बना देगा, आ हम पूरे ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई करवा लिए, क्या हुआ, मिला कुछ? अरे हम देख सकते हैं, पतरा देखने आता है, बुलाइएगा, बात कीजिएगा कि अभियो भूत चढ़ल है प्रधानमंत्री का, उतरा नहीं है बेंगलोर से आने के बाद भूत ये बन गए जी प्रधानमंत्री। हम लोग तो सोचे चलो तू डोमिसाइल खत्म कर दिला, तू है प्रधानमंत्री बन जा, हम तो लाठी खा ले ली। एस टी टी नाइनटीन मेरिट में आके CTET btet पास है, अब फिर एग्जाम मेरिट बनाने की बात। अरे रुपया कमाना था तो मुंह खोल के कह देते, जमीन जथा घर द्वार बेच के दे देते हम लोग अभ्यर्थी कि ले लीजिए रुपया।
बेंगलुरु में विपक्षी एकता की बैठक हो रही थी, बैठक खत्म हो गई, लेकिन शिक्षकों को लेकर, शिक्षक अभ्यर्थियों को लेकर कुछ भी अभी तय नहीं किया गया। शिक्षकों को लेकर, शिक्षक अभ्यर्थियों को लेकर बैठक भी नहीं हुई। बिहार में कहा यह गया था कि मानसून सत्र खत्म होगा, उसके बाद हम बैठक करेंगे, शिक्षकों के हित में बैठक करेंगे, शिक्षक अभ्यर्थियों के हित में बैठक करेंगे, तो वहीं नई नियमावली में संशोधन होगा। तमाम मुद्दों पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ बात करने के लिए अभिषेक झा हैं, एस टी टी नाइनटीन के मेरिटधारी अभ्यर्थी हैं। अभिषेक, कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है ऐसा लग रहा है, क्योंकि देखा जाए तो चौदह तारीख के बाद आप लोगों को कहा गया था बैठक करेंगे, बैठक को लेकर कोई तारीख नहीं तय की गई,
हमको तो बड़ा ताज्जुब लग रहा है, ये चचा ना अपने प्रधानमंत्री के कैंडिडेट बने न संयोजक बने, आए अपना फेरा में पूरे बिहार के झोंक दिए कि प्रधानमंत्री हम बन जाएंगे। हम लोग भी सोचे कि अरे अपना जिंदगी बर्बाद करके चचे कहीं पीएम बन जाए तो ठीक है। अब बेंगलुरु में न इनका इज्जत दिया न प्रतिष्ठा दिया, टनटना के मुंह उठा के चल आए, न प्रधानमंत्री के कैंडिडेट घोषित हुए न संयोजक घोषित हुए, लेकिन पूरे बच्चा को झोंक दिए, डोमिसाइल खत्म कर दिए। गजब है चचा। अरे मान गए चचा, ए चचा एगो बात बताई, अपना फेरा में तो झोंक दिला तू पूरा बिहार के बच्चा के डोमिसाइल खत्म कर दिला कि हमरा प्रधानमंत्री के कैंडिडेट बना देगा, आ हम पूरे ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई करवा लिए, क्या हुआ, मिला कुछ? कुछ नहीं मिलेगा। जो हो है ना बिहार के सत्ता, ओहो हम सब छीन लेंगे। चौबीस में और पच्चीस में, चौबीस में तो लोकसभा है, उसमें जीरो आएगा, और पच्चीस में आपका कमंडल लेके चल जाइएगा, समझे। आप बिहार के बच्चे का भविष्य बर्बाद करके आप जो सपना देखे पीएम का, वो भी तो आपका पूरा नहीं हुआ। पूरा हुआ
प्रेसो कॉन्फ्रेंस में शामिल नहीं हुआ।
कैसे होगा जी? अरे जकरा अपना राज्य नहीं संभलता है ओकरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाएगा, उस आदमी से प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाएगा। यहां पे लाठी सोटवाते हैं क्योंकि बात तो करना है नहीं। अभी बोले कि शिक्षक अभ्यर्थी और शिक्षकों से बात करेंगे चौदह के बाद। आज कितना तारीख है सर? बीस है। का पतरा देखना पड़ेगा चचा, अरे हम देख सकते हैं, पतरा देखने आता है, बुलाइएगा, बात कीजिएगा कि अभियो भूत चढ़ल है प्रधानमंत्री का, उतरा नहीं है बेंगलोर से आने के बाद भूत।
कहा यह जा रहा था कि संयोजक बनाया जाएगा, नीतीश कुमार को कोई नोटिस नहीं लिया।
अरे कुछ अरे कुछ नहीं, कैसे नोटिस लेगा भाई? जिसका अपने घर में इज्जत प्रतिष्ठा रहता है तब बाहर इज्जत प्रतिष्ठा मिलता है। यहां सब बोलता है पलटू, पलटू चचा, उनके सभा में पलटू चचा बोला जाता है, तो उनको देश का सत्ता संभालने के लिए उस आदमी को नहीं ना दिया जा सकता है। उस आदमी को दिया जा सकता है जिसका कोई रेपुटेशन हो। इनका अपना रेपुटेशन कुछ है, कभी इधर से कूद के इधर, कभी इधर से कूद के उधर, मेढक के तरह जिंदगी बना लिया है।
क्या आप बात कर रहे हैं, सत्रह साल से ऊपर मुख्यमंत्री बिहार के रहे,
अरे यही ना धूल झोंक के बिहार के जितने भी गरीब दलित बुजुर्गों और मुसलमानों हैं उनको धूल झोंक के सत्रह साल से सत्ता संभाल ले, लेकिन अब वो समय गया। सब लोग देख लिए हैं कि सत्रह साल से मजा तो अपने ले रहा है, लेकिन हमार बच्चा के भविष्य बर्बाद कर दिया। हम लोग शिक्षक अभ्यर्थी हैं, S T T nineteen merit में आके उन्नीस से हैं, अभी तक न्याय नहीं मिला है। CTET btet वाले को न्याय नहीं मिला है, और अपने चलते प्रधानमंत्री हुआ। अरे बन गए जी प्रधानमंत्री। हम लोग तो सोचे चलो तू डोमिसाइल खत्म कर दिला, तू है प्रधानमंत्री बन जा, हम तो लाठी खा ले ली। एक जुलाई को लाठी खाए, फिरते रहो कौन लाठी खाए, कुछ नहीं।
अब क्या कीजिएगा आप लोग?
रोड पे फिर उतरेंगे, रोड पे फिर उतरेंगे। आ चाचा जी एक बात ध्यान रख लीजिए, फिर लाठी में तेल पिला लीजिए, लाठी पिलावन हो गए हाँ। अरे तो हम लोग नहीं छोड़ेंगे। कलम के ताकत है, वोट के ताकत है, याद रखिएगा। कोई बोला था कि आज 2024 में क्लीन बोल्ड और 2025 में तो आप कमंडल लेके चल जाइएगा। आपने पूरे बिहार के भविष्य को बर्बाद कर दिया है, नया नया वाली झोंक दिया जो कि S T T nineteen merit में आके CTET btet पास है, अब फिर एग्जाम मेरिट बनाने की बात। अरे रुपया कमाना था तो मुंह खोल के कह देते, जमीन जथा घर द्वार बेच के दे देते हम लोग अभ्यर्थी कि ले लीजिए रुपया। अरे खुल के बोलिए ना, बीपीएससी क्या है? रुपया कमाने का अड्डा है। सड़सठवीं बीपीएससी में क्या हुआ? प्रश्न पत्र लीक हो गया। इनके सुरक्षा के कभी लीक होता है? किसी भी मुख्यमंत्री में कभी लीक हुआ आज तक? नहीं हुआ। तो प्रश्न पत्र कैसे लीक हो जाता है? मिली भगत रहती है, फिर बीपीएससी से पैसा कमाने का ये लोग धंधा चालू कर देंगे और कुछ नहीं। इनका यही धंधा है और कुछ नहीं। एक बात बता देते हैं पूरे बिहार के आवाम से, मेरा रिक्वेस्ट है कि ये आदमी को पहचान लीजिए, इनका शकल चिन्ह लीजिए।
जी,
ये अपने पीएम बनने के सपना में आपके बच्चे का भविष्य झोंक दिया है,
बिहार का युवा सफाया कर देगा नीतीश सरकार।
एकदम सफाया कर देगा इस बार, एकदम सफाया ऐसा नहीं कि कमंडल भी नहीं बचेगा इनका, इनका अस्तित्व नहीं होगा, राजनीतिक पतन हो जाएगा। क्योंकि हम लोग ही भविष्य है बिहार के, हम लोग के भविष्य कोई बर्बाद करने चले हैं तो याद रख लीजिएगा, लाठी से नहीं आवाज दबता है, किसी भी सूरत में हम लोग रुकेंगे नहीं। अच्छा चाचा जी, प्रधानमंत्री तो इस जमाना में तू नहीं है, इस जिंदगी में बनवा, क्या कि पहले मुख्यमंत्री नहीं संभल रहा है, तो एक बात कह देते हैं, कम से कम अभियो रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्ट कर रहे हैं, मजबूरी है, रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि अभियो डोमिसाइल नीति लगाइए और हम लोग का जो एस टी टी नाइनटीन मेरिट हुआ था CTET btet के अंकों के आधार पे डायरेक्ट बहाली कीजिए, कोई एग्जाम नहीं।
देखिए, कोई एग्जाम नहीं, डोमिसाइल नीति लागू होना चाहिए तो वहीं हमारी बहाली करनी चाहिए जिस तरीके से 2019 में परीक्षा हुई थी। अभिषेक झा एस टी नाइनटीन के मेरिटधारी अभ्यर्थी हैं। साफ साफ इन्होंने कहा है कि 2024 और 25 में कहीं ना कहीं वोट के दम पर आपको सत्ता से उखाड़ फेंकेंगे अगर हम लोगों की बहाली नहीं करते हैं, तो वहीं हम लोगों के हित में आप सुनवाई नहीं करते हैं। तो, तो वहीं बैठक की मांग कर रहे हैं लगातार बिहार के शिक्षक अभ्यर्थी। बिहार के शिक्षक कह रहे हैं कि नई नियमावली बिल्कुल सही नहीं है, युवाओं के हित में नहीं है, तो वहीं इसको लेकर विरोध लगातार जारी है। फिलहाल कमंडल लेके चलने लायक नहीं रहेंगे नीतीश कुमार, अभिषेक झा ने कहा है। और भी तमाम खबरों के लिए एनबीसी 24 के साथ बने रहे। पटना से सहयोगी अमित के साथ अभिषेक की रिपोर्ट।